हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR study में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग जीव विज्ञान के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। चल चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। वीडियो को अंत तक देखिएगा फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम, या इसको हम लोग पारितंत्र कह सकते हैं, जिसको इंग्लिश में कहेंगे इकोलॉजिकल सिस्टम। तो इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? टेंसले ने। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है, टेंसले। संरचनात्मक दृष्टि से प्रत्येक पारिस्थितिकी तंत्र में दो घटकों से उसको बनाया जाता है, बना होता है, ठीक है। एक होता है जैविक घटक और एक होता है अजैविक घटक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैविक घटक को कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों, अभी हम लोगों ने आपको बताया कि संरचनात्मक दृष्टि से पारिस्थितिकी तंत्र जो है, इकोसिस्टम, वो दो घटकों से मिलकर बना होता है, जैविक घटक और अजैविक घटक। तो यहाँ पर बात कर रहा है जैविक घटक की। तो जैविक घटक कितने भागों में बटा हो बांटा गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, तीन भागों में बांटा गया है। पहला उत्पादक, दूसरा उपभोक्ता, तीसरा अपघटक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वे घटक जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो ऐसे घटक जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उन्हें कहा जाता है उत्पादक, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है, उत्पादक। जैसे कि हरे पौधे, हरे पौधे जो हैं वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं तो वो उत्पादक की श्रेणी में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्पादक द्वारा बनाए गए भोज्य पदार्थों का उपभोग करने वाले घटक क्या कहलाते हैं? तो ऐसे घटक जो उत्पादक यानी हरे पौधे जैसे जो उत्पादक की श्रेणी में आते हैं, इनके द्वारा बनाए गए भोज्य पदार्थों का उपभोग करते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है उपभोक्ता। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है, उपभोक्ता। ये जैविक जो घटक थे उनके जो भाग हैं, उत्पादक, उपभोक्ता और घटक, उसके बारे में क्वेश्चन चल रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपभोक्ता कितने प्रकार के होते हैं? तो अब बात करते हैं जो उपभोक्ता है, दूसरे प्रकार का जो जैविक घटक है उपभोक्ता, जो उत्पादक के द्वारा बनाए गए भोज्य पदार्थों का उपभोग करता है, तो उसको उसको कितने प्रकार में बांटा गया है? तो उपभोक्ता होते हैं तीन प्रकार के। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर राइट आंसर है, तीन। प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता में कौन कौन से आते हैं? वे जीव जो हरे पौधे या उनके किसी भाग को खाते हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। जैसे गाय, भैंस, बकरी आदि जो हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में आएंगे। अब बात करते हैं दूसरा प्रकार जो है द्वितीयक उपभोक्ता। तो वे जीव जो प्राथमिक उपभोक्ता को भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं, ठीक है, वो द्वितीयक उपभोक्ता कहलाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप समझिए कि भेड़िया है, लोमड़ी है, मोर है, ये प्राथमिक उपभोक्ताओं को का भक्षण करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं तृतीयक उपभोक्ता की। तो जो इसका तीसरा प्रकार है उपभोक्ता का वो है तृतीयक उपभोक्ता। वे जीव जो द्वितीयक उपभोक्ताओं को खाते हैं, ठीक है, वो कहलाते हैं तृतीयक उपभोक्ता। एग्जाम्पल के लिए शेर, बाघ, चीता आदि। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से अपघटक कौन है? तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं जैविक घटक का जो तीसरा पार्ट है अपघटक, ठीक है। तो अपघटक कौन क्या होते हैं? अपघटक उन्हें कहते हैं जो मृत उत्पादक व उपभोक्ताओं का अपघटन करके उन्हें भौतिक तत्वों में बदल देते हैं, उन्हीं को अपघटक कहा जाता है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से अपघटक कौन है? तो अब हम ऑप्शन चेक करते हैं। कवक एक अपघटक का उदाहरण है, जीवाणु भी जो है वो अपघटक का उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त दोनों, यानी कवक और जीवाणु दोनों ही जो हैं ये अपघटक के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अजैविक घटक निम्न में से कौन है? दोस्तों अभी हम लोग बात कर रहे थे, जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने देखे हैं वो जैविक घटक से संबंधित थे, ठीक है। अब जो पारिस्थितिकी तंत्र है, इकोसिस्टम है, उसका जो दूसरा भाग है अजैविक घटक, उससे संबंधित क्वेश्चन यहाँ पूछा जा रहा है कि अजैविक घटक निम्न में से कौन है। तो ऑप्शन चेक करते हैं। ऑप्शन नंबर एक में कह रहा है जल, जी हाँ ये अजैविक घटक है। मृदा भी अजैविक घटक है और खनिज तत्व भी अजैविक घटक की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो ये सभी के सभी जो हैं वो अजैविक घटक के उदाहरण हैं। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर है, उपरोक्त सभी। अजैविक घटक में जल, प्रकाश, ताप, वायु, मृदा, खनिज तत्व, आर्द्रता आदि चीजें जो हैं वो आती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिनी माता रोग किस तत्व से युक्त जल पीने से होता है? तो ऐसा कौन सा तत्व है जिसके जिसके मिले होने से जो जल पिया जाता है, जिसके मिले होने के द्वारा हम लोगों को मिनी माता रोग हो जाता है। मिनी माता रोग होता है पारे से युक्त जल को पीने से। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है। जिस पानी में पारा की मात्रा मिली होती है, पारा मिला होता है, उसको पीते हैं अगर तो मिनी माता रोग हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंचुए में कितने जोड़ी हृदय होते हैं? तो दोस्तों जो केचुआ होता है उसमें कितने जोड़ी हृदय पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर क्या है? चार, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है, चार जोड़ी हृदय होते हैं, ठीक है। ये चार जोड़ी हृदय हैं केचुए में, ये आप ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कॉकरोच के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? जो कॉकरोच होता है उसके हृदय में कक्षों की संख्या जो होती है वो होती है तेरह। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है, तेरह कक्ष होते हैं कॉकरोच के हृदय में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस युग को रेप्टाइलों का युग कहा जाता था? तो दोस्तों रेप्टाइलों का युग कहा जाता था मीसोजोइक युग को। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर राइट आंसर है, मीसोजोइक युग रेप्टाइलों का युग कहलाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मगरमच्छ के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो दोस्तों जो मगरमच्छ है ये सरीसृप वर्ग का है, यानी रेप्टिकल रेप्टिल का, का वर्ग का है, ठीक है। सरीसृप वर्ग का जंतु है ये, और इनका हृदय जो है वो उसमें सामान्यतः त्रिकक्षी ही होता है, यानी तीन कक्ष होते हैं सामान्य रूप से सरीसृप वर्ग के जंतुओं में, ठीक है, रेप्टिलिका वर्ग जो है। लेकिन मगरमच्छ इसमें अपवाद है, तो मगरमच्छ जो है वो सरीसृप वर्ग का होने के बावजूद इसमें चार कक्ष होते हैं इसके हृदय में। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। मगरमच्छ के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? चार कक्ष होते हैं, ठीक है, <clears throat> ये ध्यान रखिएगा, ये अपवाद है रेप्टिलिका वर्ग में, इसीलिए इसको पूछा जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व की एकमात्र जहरीली छिपकली कौन सी है? तो ऐसी छिपकली की प्रजाति जो विश्व में एक इकलौती ऐसी है जो जहरीली होती है, ठीक है, जहरीली छिपकली कौन सी है एकमात्र? उसका नाम है हिलोडर्मा। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। हिलोडर्मा जो है वो विश्व की एकमात्र जहरीली छिपकली है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोफिश क्या है? दोस्तों हाइड्रोफिश जो है वो संसार का सबसे जहरीला सांप है और ये समुद्री सांप है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है। हाइड्रोफिश <clears throat> जो है वो संसार का सबसे जहरीला सांप है और ये समुद्र में पाया जाता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, समुद्री सांप है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में उड़ ना सकने वाला पक्षी कौन है? तो दोस्तों ऐसा कौन सा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता है? उसमें ऑप्शन चेक करते हैं, कीवी सही है, एमू भी सही है और शुतुरमुर्ग भी सही है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। उपरोक्त सभी, यानी कीवी, एमू और शुतुरमुर्ग, ये तीनों पक्षी ऐसे हैं जो उड़ नहीं सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन है? तो सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा होता है? शुतुरमुर्ग। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है शुतुरमुर्ग। मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन सबको पता होगा इसका आंसर। तो सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो दोस्तों अभी हम लोगों ने बात की सबसे बड़े पक्षी के बारे में, अब यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है सबसे छोटा पक्षी कौन सा है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड जो है वो सबसे छोटा पक्षी है इस विश्व का, ठीक है। भारत का, अच्छा कुछ फैक्ट्स और आपको बताने हैं। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है कलकत्ता में अलीपुर, ठीक है। अलीपुर जो है वो कलकत्ता में है और भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। और विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है क्रूजर नेशनल पार्क, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर क्रूजर नेशनल पार्क है जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मार्सुपियल नामक थैली किसमें पाई जाती है? तो मार्सुपियल जो है एक थैली है, ठीक है, वो किसमें पाई जाती है? कंगारू में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है। मार्सुपियल थैली जो है वो कंगारुओं में पाई जाती है। अच्छा ये क्यों होती है? क्योंकि जो कंगारू होते हैं वो अप-, अपरिपक्व बच्चों को जन्म देते हैं और उसको, उन बच्चों को जो अपरिपक्व बच्चे होते हैं जन्म के समय, उनको इन्हीं थैलियों में यानी मार्सुपियल थैलियों में रखा जाता है जब तक वो विकसित नहीं हो जाते हैं, और विकसित होने के बाद वो उस थैली से बाहर निकल आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्तन स्तनधारी वर्ग में रक्त का सर्वाधिक तापमान किसका होता है? तो दोस्तों जो स्तनधारी वर्ग है उसमें सर्वाधिक तापमान वाला प्राणी जिसका, जिसके रक्त का तापमान सर्वाधिक होता है वो कौन सा है? तो अपना देखते हैं, ऑप्शन चेक करते हैं। मनुष्य नहीं है, हाथी भी गलत है, ऊंट भी गलत है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बकरी। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है बकरी। बकरी जो है वो स्तनधारी वर्ग में पाई जाती है, आती है और उसके रक्त का तापमान सर्वाधिक होता है, ठीक है। और ये कितना होता है? लगभग जो है औसत तापमान इसका रहता है नाइन, थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। बकरी जो है वो स्तनधारी वर्ग में उसका जो रक्त है उसका सर्वाधिक तापमान वाला होता है और औसतन इसका तापमान रहता है थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं, एकमात्र विषैला स्तनी कौन है? दोस्तों ऐसा एकमात्र विषैला स्तनी यानी स्तनधारी वर्ग में सब एकमात्र विषैला प्राणी कौन सा होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, डक बिल्ड प्लेटिपस, ठीक है। डक बिल्ड प्लेटिपस जो है एकमात्र विषैला स्तनी है। ये भी आप क्वेश्चन ध्यान से याद कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है इसकी। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आपको हमारे द्वारा प्रोवाइड किए गए क्वेश्चन इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और उसको शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। Thank you friends.